नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। मैं हूं आपके साथ नैना यादव। UP में ठांय-ठांय से कांप रहा है गुंडे। बता दें, बदमाशों का जिगर Yogi के Operation all out के आतंक ने बदमाशों की रातों की नींद और दिन का चैन उड़ा दिया है। जो बदमाश कभी किसी की जान लेने से डरते नहीं थे, आज उसी डर ने थाने में उन बदमाशों का बेडरूम लगा दिया है। ये कहानी Yogi राज में बदमाशों के काल योग की है।
ट्रिगर से कांपा बदमाश जिगर,
बाहर निकल जा, बाहर निकल जा, गोली मार दी जाएगी।
UP में ठांय-ठांय, बोलो अब कहां जाएं। थाने में बदमाशों का बेडरूम।
बाहर निकल जा, बाहर निकल जा, गोली मार दी जाएगी।
Yogi के UP में बदमाशों का कालयोग, ठाए ठाए की आवाज से कांपता अपराध, काल के चक्रव्यूह में कांपते बदमाश। Yogi के Operation all out का आतंक, थाने में बदमाशों का बेडरूम। UP में जो बदमाश गुंडे अपने साए तक से शहरों को दहला दिया करते थे, आज Yogi के Operation all out के आतंक से कांप रहे हैं। एक साल में Yogi की खाकी ने बड़े से बड़े खूंखार बदमाश की जिंदगी में मौत की इबारत लिखी है। डर ऐसा है कि अब बदमाश कांप रहे हैं। अपने प्राणों के लिए बदमाशों ने गुनाह से तौबा कर ली। डर ऐसा है कि बदमाशों ने पेशा बदला, घर का पता बदल लिया है। अब थानों में बदमाशों के बेडरूम हैं।
दूसरों के जहन को अपने जुल्मों से कपाने वाले बदमाश आज खुद कांप रहे हैं। खाकर जब से Yogi सरकार ने खाकी को अपराध और अपराधियों के खिलाफ ताबड़तोड़ ट्रिगर दबाने की छूट दी, UP में बदमाशों के ऐसे बुरे दिन शुरू हुए कि इनामी बदमाश जहां अपना पेशा बदल रहे हैं, तो वहीं अब जान बचाने के लिए बदमाशों ने थानों में डेरा डाल दिया है। खुद बदमाश चलकर थाने आ रहे हैं, जहां बदमाश खुद अपना बेडरूम सजाते हैं और हाथ जोड़कर हर रोज अपनी हाजिरी लगाते हैं। यह हाल UP के सीतापुर में सहमे बदमाशों का है।
Operation all out से दहशत में आतंक,
बाहर निकल जा, बाहर निकल जा, गोली मार दी जाएगी।
मौत से बचने के लिए थाने में बेडरूम, थाने में बदमाशों का नया बसेरा। UP में कानून को अपने तमंचे चाकू की नोक पर रखने वाले बदमाश आज कांप रहे हैं। डर ऐसा है कि कई अंडरग्राउंड हो गए हैं तो कईयों ने गुनाहों से हमेशा हमेशा के लिए तौबा कर ली। दूसरों के जहन को अपने जुल्मों से कपाने वाले बदमाश आज खुद कांप रहे हैं। खासकर जब से योगी सरकार ने खाकी को अपराध और अपराधियों के खिलाफ ताबड़तोड़ ट्रिगर दबाने की छूट दे दी है, तब से कानून को ठेंगे पर रखने वाले आज जान बचाते फिर रहे हैं। जान बचाने के लिए थानों में सोने के लिए मजबूर हैं वो बेलगाम बदमाश। तस्वीरें उत्तर प्रदेश के सीतापुर की है। कंबल ओढ़कर सोने की तैयारी कर रहे इन अपराधियों को डर है कि रात के वक्त उनका एनकाउंटर हो सकता है। योगी सरकार का इस कदर खौफ है कि करीब साढ़े पांच हजार अपराधियों ने अपनी जमानत रद्द करवा दी है।
सर, हम डर के मारे सो रहे हैं थाने में, क्योंकि योगी सरकार चल रही है, कहीं ना कहीं इनकाउंटर भी हो सकता है सर। और जो घटनाएं हो रही हैं यहाँ पे, तो हम लोग जो करते नहीं पहले किए, अब नहीं करना चाहते हैं साहब, सुधरना चाहते हैं।
ये अपराधी हाजिरी लगाने के लिए शाम छह बजे थाने में आते हैं, थाने में ही सोते हैं और सुबह उठकर घर चले जाते हैं।
पच्चीस दिन से ये जो है लगातार यहाँ पर रात भर आ रहे हैं और अपनी हाजिरी दे रहे हैं, सो रहे हैं। अधिकारियों का की मंशा भी यही है कि अपराधी जो है सलाखों के पीछे होना चाहिए। डर से जो है, इस बात के डर से, इस बात के भय से जो है ये प्रतिदिन जो है रात में आ जाते हैं छह बजे अपनी इच्छा से।
मार्च दो हज़ार सत्रह से जनवरी दो हज़ार अठारह के दस महीनों के दौरान पुलिस ने तेरह सौ इकतीस एनकाउंटर किए, जिसमें पुलिस ने तैंतालीस ऐसे अपराधियों को मार गिराया जो काफी दिनों से फरार चल रहे थे। अपराधियों को पुलिस से भागते हुए तो आपने देखा होगा, अब जान बचाने के लिए पुलिस की शरण में सोते भी देख लीजिए। Rajkumar Dikshit, Zee Media, Sitapur.
Yogi के ऑपरेशन ऑल आउट से गुंडे बदमाश इस कदर खौफ में हैं कि कई अंडरग्राउंड हो गए हैं तो कईयों ने अपना पेशा बदल दिया। किस्सा इतना सा ही नहीं, महज एक महीने के अंदर कई इनामी बदमाश थाने में हाथ जोड़कर सरेंडर करने पहुंचे। कैसे महज एक महीने के अंदर कई खूंखार बदमाश खुद जेल के अंदर पहुंच गए, देखिए इस रिपोर्ट में।
अरे बाहर निकल जा, बाहर निकल जा, गोली मार दी जाएगी।
Yogi ने दी खाकी को ट्रिगर दबाने की छूट। UP में चुन चुन कर हुआ अपराध का एनकाउंटर।
Yogi के ऑपरेशन कालचक्र का चक्रव्यूह,
बाहर निकल जा, बाहर निकल जा, गोली मार दी जाएगी। हाथ ऊपर करके बाहर, हाथ ऊपर करके।
बुलेट के डर से अपराध की बोलती बंद। Yogi के ऑपरेशन ऑल आउट से UP में थर-थर कांप रहे हैं खूंखार अपराधी। योगी राज ने UP में बदमाशों की कुंडली में कालयोग लिख दिया है। एक साल में Yogi की खाकी तेरह सौ उनतालीस से ज्यादा एनकाउंटर कर चुकी है। यही वजह है कि पिछले एक महीने में बुलेट और बंदूक को अपना खिलौना मानने वाले कई बदमाशों ने थाने में सरेंडर किया है। एक महीने में किन किन बड़े बदमाशों ने थाने पहुंचकर अपनी जान बचाई, पूरी कहानी सिलसिलेवार तरीके से आपको दिखाएंगे।
नाम है
हाँ जी, पचास हजार का नाम है।
कहाँ के रहने वाले हो?
धनौला जी।
यहाँ वांटेड हो हमारे थाने में।
आपके क्या इसमें बिसरख मुकदमा आया था।
किस मामले में?
तीन सौ दो में।
तीन सौ दो।
हाँ, एक सौ बीस में लगी हुई, पेपर में मेरे पड़ा हुआ है।
तलाशी लो इसकी। क्या है तुम्हारा
तारीख सत्ताईस मार्च, जगह UP का नोएडा, बिसरख थाने में बेबस बदमाश मौत के डर से शेरू का थाने में सरेंडर। तस्वीरें सत्ताईस मार्च की। थाने के अंदर की इस तस्वीर की विस्तार से व्याख्या और हाथ जोड़कर गिड़गिड़ाते इस शख्स का चरित्र चित्रण से पहले जरा पुलिस और इसके बीच बातचीत को गौर से सुनिए।
नाम है?
हाँ जी, पचास हजार का नाम है।
कहाँ के रहने वाले हो?
धनौला जी।
यहाँ वांटेड हो हमारे थाने में।
आपके क्या इसमें बिसरख मुकदमा आया था।
किस मामले में?
तीन सौ दो में।
तीन सौ दो।
हाँ, एक सौ बीस में लगी हुई, पेपर में मेरे पड़ा हुआ है।
तलाशी लो इसकी। क्या है तुम्हारा?
शेरू की जुबानी आपने इसकी जितनी भी तारीफें सुनी वो कुछ भी नहीं। इसका पूरा प्रोफाइल जानकर आप चौंक जाएंगे। इसकी खौफनाक वारदात के बारे में जानकर आप हिल जाएंगे। यकीन करना मुश्किल हो जाएगा कि पुलिस के सामने हाथ जोड़कर सरेंडर करने वाला यह बदमाश कितना बड़ा अपराधी है। शेरू भाटी पचास हजार रुपए का इनामी बदमाश है। ये कुख्यात सुंदर भाटी गैंग का शार्प शूटर है। ये नवंबर दो हज़ार सत्रह में ग्रेटर नोएडा में बीजेपी नेता की हत्या का आरोपी है। इसने बीजेपी नेता शिव कुमार और उनके दो गनर को ए के फोर्टी सेवन से दौड़ा दौड़ाकर सरेआम भून दिया। इस मामले में इसके घर की कुर्की जब्ती भी की गई थी। अंदाजा लगाइए कि ये कितना बड़ा अपराधी, लेकिन उससे बड़ा दुर्भाग्य देखिए कि जिस थाने का यह वांटेड है, जिस पर इसे खोज कर पकड़ने की जिम्मेदारी है, वही इसे नहीं पहचान रहे। यह अपराध के खिलाफ Yogi की प्रतिज्ञा का ही असर है कि बड़े बड़े शातिर अपराधी बिल बिलाकर बिल से बाहर निकल रहे हैं।
काफ़ी अरेस्टिंग्स, मोर देन ट्वेंटी फाइव से भी ज़्यादा अरेस्टिंग्स, जो इंपॉर्टेंट अरेस्टिंग्स थी, इनामी अपराधी या अन्य इंपॉर्टेंट मामलों में वांछित अपराधी अरेस्ट किए गए हैं, जिसमें आमने सामने की फायरिंग में कई बदमाश घायल हुए हैं, एक बदमाश इनामी एक लाख का मारा भी गया है। तो हमारा यही प्रयास है कि ज़्यादा से ज़्यादा क्राइम पे कंट्रोल लगाया जा सके।
असल में देश के सबसे बड़े सूबे में हड़कंप मचा है।
वर्दीधारियों की गोलियों की तड़तड़ाहट के बीच अपराधी त्राई त्राई कर रहे हैं। मुख्यमंत्री के अटल इरादे और एनकाउंटर का खौफ ऐसा है कि बड़े बड़े शार्प शूटर के सिर पर मौत का खौफ नाच रहा है, जिन्हें चंद रोज पहले ढूंढने के लिए पुलिस चप्पल घिस रही थी। अब वही अपराधी पुलिस के सामने खुद प्रकट होकर पनाह मांग रहे हैं। खुद के जिंदगी हिस्ट्री बन जाने के डर में हिस्ट्री शीटर्स पुलिस वालों से काल कोठरी के अंदर जगह देने की गुहार लगा रहे हैं। यह आजमगढ़ का नामी बदमाश जो थाने में आकर जिंदगी की भीख मांग रहा है।
साहब डर के कारण मैं साहब अपराध छोड़ना चाहता हूँ, इसी कारण से।
किसका डर है?
साहब इनकाउंटर का डर है साहब।
कल तक अरविंद यादव के खौफ से आजमगढ़ के लोग सहम जाते थे, वो योगी राज में थर थर कांप रहा है। इस बार लूट और मर्डर के कई मुकदमे दर्ज हैं। ये लंबे समय से आजमगढ़ पुलिस के लिए चैलेंज था, लेकिन पुलिस के हाथ इसकी गर्दन तक पहुंचते उससे पहले ये खुद थाने पहुंचकर गिरफ्तारी की भीख मांग रहा है।
इसका तो यही कहना है कि आ, हमारी उम्र बहुत कम है और हमें अभी बहुत ज़िंदगी जीना है। इस अपराध की दुनिया में लिप्त रह के आगे हमारे साथ कुछ भी हादसा हो सकता है। इन सब से हम छुटकारा पाना चाहते हैं।
ये तो कुछ भी नहीं है। आप जानकर हैरान रह जाएंगे कि एक तरफ बदमाश जहां पुलिस वालों से रहम मांग रहे हैं, तो दूसरी तरफ जो जेल में बंद हैं वो जेल की दीवारों के बाहर आने के लिए तैयार नहीं है। योगी राज में अपराधी जमानत रद्द करवाकर जेल के अंदर खुद को महफूज रखना चाहते हैं। UP में अपराधी कैसे भीगी बिल्ली बन गए हैं, इसकी बानगी ये आंकड़े। फरवरी तक पांच हजार चार सौ नौ अपराधियों ने अपनी जमानत रद्द करवा ली। चौबीस घंटे में पांच एनकाउंटर के बाद नोएडा में भी लोग लगातार सरेंडर कर रहे हैं। जाहिर है अपराधियों के अंदर एनकाउंटर का खौफ बना है। सरकार बनाते ही सूबे से अपराधियों का समूल नाश करने के अपने संकल्प पर Yogi Adityanath डटे हुए हैं। विरोधियों के सियासी एनकाउंटर के बाद Yogi लॉ एंड ऑर्डर को लेकर टस मस होने के लिए तैयार नहीं। मतलब साफ है, बदमाशों के बुरे दिन जारी रहेंगे। Bureau report, Zee media.